अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video। आज हम वापस से स्टार्ट करने वाले हैं हमारे ऑर्गेनल्स जो रिमेनिंग थे। तो लास्ट जो हमारा एनिमल सेल ऑर्गेनल जो रहता है वो है mitochondria. इससे पहले जो हमारी लास्ट वीडियो थी वो थी ग्लाइऑक्सीसोम्स के ऊपर, जो कि प्लांट ऑर्गेनल है, वो इन कंपैरिजन टू पैरोक्सिसोम्स हमने स्टडी किया था। तो विदाउट टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं mitochondria होता क्या है। थोड़ा सा अगर हम इसका इंट्रो देखें तो mitochondria जो है कंपोजिशन है दो ग्रीक वर्ड्स की, माइटो और कॉन्ड्रियन। ठीक है, माइटो जो है जिसका मतलब है थ्रेड और कॉन्ड्रियन मतलब ग्रैन्यूल लाइक मीन्स दानेदार जो होती है। ठीक है, mitochondria जो है वो फिलामेंटस ग्रैन्युलर साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स होते हैं, तमाम हायर प्लांट्स और एनिमल्स और प्लांट्स में मौजूद होते हैं एरोबिक सेल्स के अंदर, जहाँ पे रेस्पिरेटरी जो हमारे सेल्स होते हैं उनमें मौजूद होते हैं मेनली। इसके अलावा ये पॉइंट याद रखने वाला है कि mitochondria बैक्टीरियल सेल्स में एब्सेंट होते हैं और अल्जी, प्रोटोजोआ, फंजाई इस तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में मौजूद होते हैं। सबसे पहले mitochondria को जो स्टडी किया था, ऑब्जर्व किया था, वो कॉलिकर ने किया था 1850 के अंदर स्ट्रेटेड मसल्स में। स्ट्रेटेड मसल्स क्या हैं, जब हम टिश्यूज़ स्टार्ट करेंगे आफ्टर the cell इंशाल्लाह, तो हम उसमें मस्कुलर टिश्यूज़ की टाइप पढ़ेंगे। तो स्ट्रेटेड मसल्स मतलब ऐसी मसल्स में हमें क्या चाहिए होती है, एनर्जी चाहिए होती है उनकी मूवमेंट के लिए। ठीक है, जो स्केलेटल मसल्स होते हैं तो उनके अंदर मेनली सबसे पहले कॉलिकर ने स्टडी किया था, ग्रेनुलर स्ट्रक्चर्स की फॉर्म में mitochondria जो है दिखे थे इसको। फिर उसके बाद जो हमारे पास प्रेजेंट नेम mitochondria है, ये असाइन किया हुआ है बेंडे ने असाइन किया था। mitochondria हमें पता है डबल एनवेलप्ड स्ट्रक्चर है, फ्रेमवर्क है, लिपोप्रोटीनियस है। लिपोप्रोटीनियस मतलब कि लिपिड्स और प्रोटीन्स से मिलके कॉन्जुगेटेड मॉलिक्यूल है लिपोप्रोटीन, उससे मिलके ये बना हुआ है। इसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स और कोएंजाइम्स मौजूद होते हैं जो कि एनर्जी मेटाबॉलिज्म में हमें काम आते हैं। ठीक है, mitochondria का मेन जब हम फंक्शंस पे आएंगे तो ये हमारा सेल के अंदर जो है एनर्जी प्रोड्यूस करने वाला जो है इसका फंक्शन होता है। इसी वजह से mitochondria को power house of the cell भी कहा जाता है। फिर जो है इसके अंदर स्पेसिफिक अपना इसका डीएनए होता है। हमने अब तक जितने भी ऑर्गेनल्स पढ़े हैं उनमें से किसी भी ऑर्गेनल में हमने ये चीज़ नहीं पढ़ी थी कि उसमें अपना खुद का डीएनए होता है। डीएनए सिर्फ हमने पढ़ा था कि न्यूक्लियस में मौजूद होता है, जबकि mitochondria जो है इसके अंदर भी इसका अपना स्पेसिफिक डीएनए होता है। इसी क्यों? क्योंकि साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस के लिए। याद रखें जब एग और स्पर्म जो है वो कंबाइन होते हैं, फ्यूज़ अप होते हैं, एम्ब्रियो जाइगोट जब बनता है सॉरी, तो उस दौरान स्पर्म का सिर्फ न्यूक्लियस जो है वो एंटर होता है एग सेल के अंदर, बाकी कोई साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स या कुछ नहीं होते। तो ये पॉइंट भी याद रखने वाला है कि mitochondria जब हमें इनहेरिट होते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर जितने भी mitochondria मौजूद होते हैं वो मदर सेल से आते हैं। इसके अलावा mitochondria के पास अपने खुद के राइबोसोम्स होते हैं जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं।
फिर हम आ जाते हैं मॉर्फोलॉजी ऑफ mitochondria के ऊपर कि अगर हम एक्सटर्नल फीचर्स और स्ट्रक्चर हम देखते हैं थोड़ा सा mitochondria का। अगर नंबर की बात करें तो mitochondria जो है तकरीबन ये सेल की टाइप पे डिपेंड करता है, वो कौन सी फंक्शनल स्टेट है उसकी उस पर डिपेंड करता है कि मतलब सेल किस टाइप का है उस पर डिपेंड करता है कि कितने ज़्यादा mitochondria उस वक्त मौजूद हैं। मतलब बहुत ज़्यादा अगर एक्टिव है सेल, उसको एनर्जी बहुत ज़्यादा चाहिए तो वहाँ पे mitochondria की तादाद उन सेल्स में ज़्यादा होती है, जैसे कि हमारे मसल सेल्स में, ठीक है, किडनी सेल्स में। तो ये सेल टू सेल भी वेरी करते हैं mitochondria के नंबर, और स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ भी वेरी करते हैं। फिर अगर हम शेप की बात करते हैं तो mitochondria जो है वो फिलामेंटस होते हैं, ग्रैन्युलर भी हो सकते हैं। इसके अलावा मैंने आपको बताया फिजियोलॉजिकल कंडीशन में जैसे नंबर वेरी करता है, इसी तरीके से mitochondria अपनी शेप भी जो है from one form to another form जो है चेंज कर लेते हैं according to the physiological condition of the cell. तो इसलिए हमें ये क्लब शेप में भी देखने को मिल सकते हैं, रैकेट, वेस्कुलर रिंग और राउंड शेप ग्रैन्युलर स्ट्रक्चर में देखने को मिल सकते हैं। फिर अगर हम आएँ साइज़ के ऊपर तो साइज़ भी वेरी करता है। नॉर्मली जो है 0.5 टू 2 माइक्रोमीटर होते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है इसी वजह से ये बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्टली विजिबल नहीं होते क्योंकि इतने माइन्यूट है तो वो लाइट माइक्रोस्कोप से नहीं देखे जा सकते। कभी कभी उनकी लेंथ जो है 7 माइक्रोमीटर तक भी जाती है। अब अगर हम आ जाएँ mitochondria के स्ट्रक्चर के ऊपर कि mitochondria का स्ट्रक्चर कैसा होता है, हमने पढ़ा कि डबल एनवेलप्ड ऑर्गेनल है, सही, मतलब बाउंडेड बाय टू मेम्ब्रेन्स, एक इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है, सही। पहले आउटर मेम्ब्रेन है, then उसके अंदर इनर मेम्ब्रेन है। ये क्रॉस सेक्शन दिखाया हुआ है mitochondria का। अब जो आउटर मेम्ब्रेन हमें दिख रही है ये बिल्कुल स्मूथ है, इसके ऊपर कोई हमें मतलब ग्रैन्युलर या कोई इस तरीके की कोई चीज़ नहीं दिख रही, कोई इनफोल्डिंग्स नहीं, जस्ट लाइक एक कवर है, ठीक है। इसके अंदर मेनली ये हमारी लिपिड्स और प्रोटीन्स की बनी हुई है, जैसे कि normal plasma membrane lipid bilayer है, ठीक है, उसी तरीके से। और इसमें भी वही जो हमने सेल मेम्ब्रेन के अंदर पढ़े थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कि प्रोटीनियस चैनल्स होते हैं for the transportation of certain ions and molecules, वो आउटर मेम्ब्रेन में मौजूद होते हैं। फिर अगर हम इनर मेम्ब्रेन पे आ जाएँ तो इनर मेम्ब्रेन थोड़ी सी जो है कॉम्प्लेक्स होती है, कॉन्वोल्यूटेड होती है और इम्परमेबल होती है। याद रखें इम्परमेबल होती है, इसमें ट्रांसपोर्टेशन ऑफ आइंस वगैरह जो है इतनी ईजीली से नहीं होते हैं, सिर्फ सर्टेन जो है स्पेसिफिक आइंस जो है उनकी ट्रांसपोर्टेशन होती है, ठीक है, वो भी जब नीड हो तब। अच्छा, जो इनर मेम्ब्रेन है वो बिल्कुल भी स्मूथ नहीं होती है, इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, मैंने इसलिए कहा इतनी सारी ये इनफोल्डिंग्स मौजूद होती हैं। एंड इनफोल्डिंग्स को हम कहते हैं क्रिस्टी। क्या कहते हैं? क्रिस्टाई, क्रिस्टी, जो भी आप इसको प्रोनाउंस कर लें, ठीक है।
अब ये क्रिस्टाई की वजह से, इस इनर मेम्ब्रेन की वजह से जो है mitochondria के अंदर दो पोर्शंस और बन जाते हैं, या हम कहें कि दो चैम्बर्स और बन जाते हैं, या कंपार्टमेंट्स कह लें। वो क्या हैं, एक आउटर कंपार्टमेंट होता है, एक इनर कंपार्टमेंट होता है। जो आउटर कंपार्टमेंट होता है वो बनता है जो इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के दरमियान जो खाली स्पेस होती है, जो क्रिस्टिया के कोर्स में भी हो, मतलब टोटल जो स्पेस है इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के दरमियान, इसको हम outer compartment, perimitochondrial space, inter membrane space, ये इसके डिफरेंट डिफरेंट नेम्स हैं। बाज़ दफ़ा कुछ लिखा होता है, बाज़ दफ़ा कुछ लिखा होता है, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये एक तो ये चैम्बर मौजूद होता है। इसके अलावा इनर मेम्ब्रेन के अंदर भी अपना एक पोर्शन होता है जो कि फिल्ड अप हुआ हुआ होता है एक जेल लाइक प्रोटीनेशियस मटीरियल से, जिसको माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स कहते हैं। अब माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स जो है इसमें हमारे लिपिड्स, प्रोटीन्स, ये DNA जैसे हमें दिख रहा है सर्कुलर फॉर्म में, मोस्टली सर्कुलर फॉर्म में होता है, एक्सेप्ट अल्जी और प्रोटोजॉन्स में। ये ग्रैन्यूल्स भी मौजूद होते हैं, राइबोसोम्स मौजूद होते हैं, ठीक है। अब अगर हम थोड़ा सा ये देखें कि ग्रैन्यूल्स क्यों मौजूद होते हैं। ग्रैन्यूल्स जो हैं इनर मेम्ब्रेन को थोड़ा सा अगर हम अंदर से माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स भी पढ़ लें और इनर मेम्ब्रेन भी थोड़ी सी डिटेल में अगर हम देखें तो ग्रैन्यूल्स जो हैं बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं mitochondria के अंदर, और मोस्टली उन सेल्स में प्रोमिनेंट होते हैं जहाँ पे transportation of ions and water बहुत ज़्यादा हो, ठीक है। जैसे कि किडनी के ट्यूब्यूल सेल्स हैं, किडनी ट्यूब्यूल सेल्स हैं, यानी कि प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल और जो हम डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स पढ़ते हैं किडनी के अंदर, उनमें transportation of ions and water बहुत ज़्यादा होती है। एपिथेलियल सेल्स हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के, तो इन सब में ग्रैन्यूल्स मौजूद होते हैं बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट फॉर्म में, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है, सही। किस चीज़ के लिए? Transportation of ions and water के लिए। फिर हम ये देखते हैं कि इनर मेम्ब्रेन जो है वो हमारे पास दो फेसेस बना रहा है। दो फेसेस बनाने का मतलब एक सी फेस और एक एम फेस, सही है। अब ये सी फेस, क्योंकि हमने पढ़ा इतनी ज़्यादा इनफोल्डिंग्स होती हैं, ये जो अंदर वाला फोल्ड हमारे पास आ रहा है ये है हमारा सी फेस, जो कि बनाता है आउटर साइटोसोल। इनर मेम्ब्रेन से बाहर एक साइटोसोल मौजूद होता है आउटर और इनर मेम्ब्रेन के दरमियान, जो पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस होती है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, उसमें। फिर अगर हम अंदर से इसको देखें जहाँ पे एम फेज़ है, ठीक है, ये जो इनर मेम्ब्रेन वाला ये जो एम फेज़ हमें दिख रहा है, इस पर जो है कुछ सब यूनिट्स, ये छोटे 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 से पार्टिकल्स, एलिमेंट्री पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं, इनको हम कहते हैं oxysomes. Inner membrane sub units, इनको हम कहते हैं ऑक्सीजोम्स कहते हैं। और ऑक्सीजोम्स जो हैं बाज़ दफ़ा इनको हम F1 particles या F0 to F1 particles भी कहते हैं। इनका मेन काम होता है ATP synthesis का, यानी कि एनर्जी जो है प्रोड्यूस करने का, फॉस्फोराइलेशन जो प्रोसेस सारे होते हैं ATP synthesis में, और ATP oxidation.
ठीक है। फिर अब स्ट्रक्चर के बाद आ जाते हैं mitochondria की केमिकल कंपोजिशन पे, केमिकली किस चीज़ों से बना हुआ होता है। अच्छा, केमिकली भी जो है ना mitochondria प्लांट और एनिमल सेल में इसकी जो कंपोजिशन है वो वेरी करती है। अगर नॉर्मली हम देखें तो तकरीबन 65 to 70% proteins हैं, 30% लिपिड्स हैं, 0.5% RNA और स्मॉल अमाउंट ऑफ DNA तो मौजूद होता ही होता है। अगर सिर्फ ओवरऑल लिपिड्स की हम बात करते हैं, 30% लिपिड को अगर हम मतलब 100% अगर हम उसका लें तो 90% उसमें फॉस्फोलिपिड्स हैं, 5% लेस कोलेस्ट्रॉल या इससे भी कम कोलेस्ट्रॉल हो सकती है, 5% फ्री फैटी एसिड्स और ट्राइग्लाइसराइड्स होते हैं। अब इनर और आउटर मेम्ब्रेन में थोड़ा सा देखें तो इनर मेम्ब्रेन में जो है ज़्यादातर एक ही टाइप का फॉस्फोलिपिड जो है हमें मिलता है, वो है कार्डियोलिपिन। इसी जो है फॉस्फोलिपिड की वजह से इनर मेम्ब्रेन जो है वो इम्परमेबल है बहुत सारे आइंस और स्मॉल मॉलिक्यूल्स पे के लिए, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, क्लोरीन वगैरह, इन सब के लिए। और जो आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है ये हमारी नॉर्मल जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, जैसे 50% प्रोटीन और 50% फॉस्फोलिपिड्स, एक यूनिट मेम्ब्रेन, बैलेंस्ड मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, और सेमी परमेबल होती है। इसके अंदर मोस्टली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जो है वो ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू कोलेस्ट्रॉल, जो हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी पढ़ा था। अच्छा, केमिकल कंपोजिशन के बाद आते हैं फंक्शंस ऑफ mitochondria पे, कि mitochondria की क्या मतलब बेसिक फंक्शंस जो हैं क्या क्या होते हैं। जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं वो है कि ऑक्सीडेशन का काम होता है, डिहाइड्रोजिनेशन होती है, oxidative phosphorylation, respiratory chain cycle. अच्छा, अब ये जो प्रोसेसेस हैं, ये जो फंक्शंस हैं mitochondria के, ये बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाले फंक्शंस हैं। इनको मैंने यहाँ पे छोटा छोटा समराइज़ नहीं किया है, क्यों? क्योंकि इनके ऊपर हम अलग से वीडियो बनाएंगे, अलग से लेक्चर लेंगे इंशाल्लाह। तो अब जो बेसिक बेसिक फंक्शंस हैं mitochondria के वो ये सब परफॉर्म करता है। इन सबको इंशाल्लाह हम अलग अलग वीडियोज़ में जो है वो कवर करेंगे, अलग अलग लेक्चर्स में। बेसिकली mitochondria जो है हमारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स कह लो सेल के होते हैं, ठीक है, कि जितना भी हमारा फूड मटेरियल जैसे कि कार्बोहाइड्रेट और फैट्स वगैरह हैं वो कम्प्लीटली ऑक्सीडाइज होते हैं किस चीज़ के अंदर? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के अंदर, सही है। अब ये जब प्रोसेस होता है, ये जब ऑक्सीडेशन का प्रोसेस हो रहा होता है इन फूड मटेरियल्स का, इस दौरान एक एनर्जी रिच कंपाउंड जो है वो प्रोड्यूस करता है mitochondria, जिसको हम जानते हैं एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट के नेम से, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है ATP। ATP क्या है? हमारा एनर्जी रिच कंपाउंड है, एनर्जी मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब ये एनर्जी प्रोड्यूस करने की वजह से ही mitochondria को सेल का पावर हाउस कहा जाता है। पावर हाउस हमें पता है क्या है? जहाँ से पूरे शहर को इलेक्ट्रिसिटी आ रही होती है, ठीक है, मेन सोर्स जो होता है एनर्जी का। तो इसी तरीके से सेल का पावर हाउस जो है mitochondria को कहा जाता है। एनिमल सेल्स के अंदर तकरीबन 95% जो ATP molecules हैं वो mitochondria से ही बनते हैं, जबकि 5% जो रिमेनिंग है वो एनारोबिक रेस्पिरेशन में बनते हैं।
अच्छा, प्लांट सेल के अंदर ATP जो है वो क्लोरोप्लास्ट भी प्रोड्यूस करता है mitochondria के साथ साथ, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट के पास भी अपना स्पेसिफिक DNA भी मौजूद होता है। थोड़ा सा जो है हम इंशाल्लाह ये जो प्लांट के जो ऑर्गेनल्स रहते हैं प्लास्टिड्स वगैरह, इनको भी थोड़ा सा नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कवर कर लेते हैं, कर लेंगे। खैर, माइटोकॉन्ड्रियल DNA जो है वो क्या है, माइटोकॉन्ड्रियल DNA जो है ये रिलेटिवली बहुत ज़्यादा स्मॉल होता है एज़ कम्पेयर टू न्यूक्लियस। कोई प्रॉपर हमारा जेनेटिक मटीरियल नहीं होता है, ये सिर्फ साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस के लिए हमें हेल्प आउट करता है। डबल स्ट्रैंडेड होता है, सिर्फ अल्जी और प्रोटोजोन्स जो मैंने छोड़ के बताया कि ये सर्कुलर होता है। साइज़ जो होता है माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम का प्लांट्स में बहुत ज़्यादा लार्जर होता है एज़ कम्पेयर टू एनिमल्स के। एनिमल्स में तकरीबन 5 माइक्रोमीटर तक इसकी लेंथ होती है और एनिमल प्लांट्स के अंदर जो है हमें 30 माइक्रोमीटर तक मिलती है इसकी लेंथ। अच्छा, हमने ये पढ़ लिया, ये तो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स जो हमारा इनर मेम्ब्रेन जो है mitochondria के, उसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स मौजूद होता है उसमें मौजूद होता है सर्कुलर फॉर्म के अंदर। बाज़ दफ़ा जो है अटैच होता है इनर मेम्ब्रेन के साथ एक पॉइंट पर जहाँ पे DNA की रेप्लिकेशन हो रही होती है, DNA duplication start होती है। अब हमें पता है जब न्यूक्लियस के अंदर DNA की रेप्लिकेशन होती है तब कुछ एंजाइम्स की मौजूद जो है ज़रूरत होती है। अब वो एंजाइम्स mitochondria में कहाँ से आते हैं? वो एंजाइम्स आते हैं साइटोसोल के थ्रू इम्पोर्ट होते हैं mitochondria के अंदर। और ये जो DNA की रेप्लिकेशन होती है ये under the control of nucleus होती है हमारे सेल के। तो ये सारा था mitochondria का समअप। अब जो है मतलब हमने पढ़ा power house of the cell है, स्ट्रक्चर पढ़ा, इनर मेम्ब्रेन आउटर मेम्ब्रेन होती है, सही है, और मतलब इनर चैम्बर पढ़ा और outer chamber, mitochondrial matrix, cristae क्या होती है जो इनफोल्डिंग्स हमारी बनाती हैं, सी फेज़, एम फेज़, और कुछ बेसिक फंक्शंस mitochondria के देखें। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, हमारा आज का ऑर्गेनल जो कि mitochondria था। और इसके बाद इंशाल्लाह यहाँ तक हमारे जो एनिमल सेल ऑर्गेनल्स जो हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। लेकिन मैं चाह रही हूँ कि as a biologist, as a zoologist, as a student of biology हमें जो है बॉटनी भी कंसिडर करनी है। I know कि एनिमल सेल के बारे में मैंने कहा था कि एनिमल सेल से हम रिलेटेड पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत जो है इंट्रो हमें प्लांट सेल्स का भी पता होना चाहिए, तो उनके ऑर्गेनल्स के बारे में भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन हमें लेनी चाहिए। तो वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में ही सारे ऑर्गेनल्स जो हैं वो हम कर लेते हैं थोड़े थोड़े, या फिर जो है मैं कोशिश करूँगी अलग अलग वीडियो बना लेते हैं। I think 3 ही रहते हैं, प्लास्टिड हैं, सेंट्रियोल्स और क्लोरोप्लास्ट हैं। तो इंशाल्लाह ठीक है, जब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।